हाँ जी लाल प्यारो, क्या हाल है सबके? ठीक है, तीन चार दिन बाद मैम से मुलाकात हुई है। धासु मैम नमस्कार। चलिए तो good evening good evening good morning सब हो गया, ठीक है, चलो गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग सब हो गया, सुपर इवनिंग भी हो गया। तो जय श्री राम, जय महाकाल का नाम करके क्या करते हैं, क्लास को आरंभ करते हैं। आपकी धासु मैम आ चुकी हैं और आज बहुत ही मजेदार टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं थ्योरी क्लास लेके आई हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट नहीं लेके आई, आज मैं एक मसालेदार लेसन लेके आई हूँ, एक ऐसा टॉपिक लेके आई हूँ जहां से ऑलमोस्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आते हैं। और अगर आपने अभी तक मुझसे प्रैक्टिस सेट करे हैं तो आपको ये बात समझ भी आ गई होगी। तो बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं वीडियो को लाइक एंड शेयर। जय महाकाल। और फाइनली क्लास को स्टार्ट करो। जय श्री राम, जय बजरंगबली, सारे भगवान को नाम याद कर लिया है। हाँ, जय महाकाली भी हो गया, जल्दी जल्दी सब हो गए। अब फाइनली क्लास को स्टार्ट कर दो जल्दी से, और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। Then मैंने क्या करना है, आपकी स्लाइड हटानी है, है ना। जैसे मैंने स्लाइड हटानी है तो आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे gravitation. आज हम क्या पढ़ेंगे, तो मैम आज हम लोग पढ़ेंगे gravitation. Good evening Sampat, Kirti Saini, Indrajeet, Poonam, Kirti. मैं माफी चाहूंगी, मेरे दो दिन से बीएड के तीन दिन मेरे बीएड के प्रैक्टिकल थे, इसलिए मैं क्लास लेने नहीं आ पाई, ठीक है। ललिता, कीर्ति, सबको गुड इवनिंग डियर। संपत जी सबको गुड इवनिंग। तो करें स्टार्ट, बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं। पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। आज मैं आज मैं दोपहर से दो बजे से कंटिन्यूस पढ़ा रही हूँ और अभी मेरा पढ़ाने का बहुत अच्छा मूड है। चलो बच्चा, तो आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, जा रहे हैं gravitation. तो जब भी gravitation पढ़ेंगे तो आपको दो साइंटिस्ट के बारे में जरूर पढ़ना है। जब भी गुरुत्व आकर्षण पढ़ेंगे तो दो लोगों का नाम जरूर आएगा इतिहास में। एक क्या है आपके जोन्स केपलर, एक कौन है जोन्स केपलर, और एक क्या है the great great sir Isaac Newton, क्योंकि 19 साल की उम्र में इनके सर के ऊपर एक एप्पल गिरा। 19 साल की उम्र में इनके सर के ऊपर एक एप्पल गिरा और उस एप्पल से क्या हो गया मैम, उस एप्पल से इन्होंने आधे से ज्यादा फिजिक्स बना दी, है ना। More than half, more than half, more than half physics बना दी सिर्फ एक एप्पल गिरने से। तो सोचो अगर पूरा का पूरा पेड़ गिर जाता तब इनके दिमाग का क्या होता। चलिए पहले योगा के बारे में बताओ ना। अच्छा जी, तो आज क्या है, चलो एक बात और बता देते हैं। जी हाँ, बच्चों ने बोला मैम योग के बारे में बताइए, तो देखिए, तो आज क्या है, आज है वर्ल्ड इंटरनेशनल योगा डे। आज है वर्ल्ड इंटरनेशनल योगा डे।
मैं बताती हूँ आपको, सारी टिप्स बताऊंगी। वर्ल्ड इंटरनेशनल योगा डे है ना, आज है वर्ल्ड इंटरनेशनल योगा डे और कई बार आपके एग्जाम्स में भी आता है। तो 21 जून को क्या मनाया जाता है मेरे प्यारों? 21 जून को हम मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। क्या मनाते हैं मैम? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हम लोग मनाते हैं। अब ऊपर चले जाते हैं, अच्छा ठीक है ठीक है। अब योग के बारे में आप लोगों ने पूछा है तो योग के कुछ साइड इफेक्ट्स, योग के कुछ गुड इफेक्ट्स देख लो, साइड इफेक्ट नहीं, कुछ गुड इफेक्ट्स देख लो। योगा करने से क्या क्या चीज बेस्ट रहती है? आपका माइंड कॉन्सेंट्रेट रहता है। जी हाँ, माइंड कॉन्सेंट्रेट रहता है। कॉन्सेंट्रेट को अब हिंदी में क्या बोलेंगे? तो मैम जो आपका दिमाग होता है वो एका एक एक ही दिशा में रहता है। दूसरा क्या होता है मैम? मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होता है। जी हाँ, मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होता है। और अगर मेटाबॉलिज्म इंक्रीज करेगा, अगर मेटाबॉलिज्म इंक्रीज करेगा तो आपके शरीर में जो वसा होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेस फैट, इसको हम क्या बोलते हैं मेरे प्यारों मैम? एक्सेस फैट। तो वो एक्सेस फैट क्या होता है? रिड्यूस हो जाता है। एक्सेस फैट रिड्यूस होने से क्या होता है? फीलिंग फ्रेश फ्रेश। आप क्या करते हैं? फीलिंग फ्रेश करते हैं, यानी कि आप अपने आप को अच्छा महसूस करते हैं। और सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है? आप रिप्रेजेंटेबल रहते हैं। कैसे रहते हैं? Representable, representable, one should have to be representable, यानी कि आप हमेशा कैसे जाने रिप्रेजेंटेबल, यानी कि जब भी आप कहीं जाएं तो आप आकर्षण का वो कहते हैं एक सोर्स बनना चाहिए, यानी कि आप क्या होना चाहिए, आप सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनने चाहिए। तो रिप्रेजेंटेबल को हम क्या बोल सकते हैं? सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बोल सकते हैं। तो सेंटर, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनने के लिए एक मेरा एक फ्रेंड, जब मैं जयपुर क्लास लेने गई थी तो वहाँ मेरा एक फ्रेंड रहता था, तो हम लोग घूमने के लिए गए थे। तो मैंने काफ़ी, मैंने अच्छे से सूट, सूट वूट पहन के मैं मॉल में गई थी, तो मेरा सूट बहुत अच्छा था और योग, योग मैं अच्छे से करती हूँ, तो मैं, मैं बिल्कुल फिट एंड फाइन रहती हूँ। तो वहाँ पे जैसे सूट वगैरह पे कई लोगों ने देखा तो उसने मेरे को बोला कि मुझे बहुत अच्छा लगा जब तुम सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनती हो। तो इसका रीज़न क्या था कि मैं रेगुलर योगा करती हूँ। वही चीज़ मैं कहूँगी, अपनी हेल्थ is wealth, तो हेल्थ is wealth का ध्यान रखते हुए योगा करें और अच्छे से क्या रहें, स्वस्थ रहें। चलिए जी, तो योगा की बात तो आपकी होगी। अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? अब हम पढ़ने जा रहे हैं gravitation. अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं मैम? अब हम पढ़ने जा रहे हैं gravitation. हर चीज जो एक दूसरे को आकर्षित करती है। मैं यहाँ पे खड़ी हूं, मैं उड़ नहीं रही, मैं यहाँ पे खड़ी हूं, ठीक है। ये बोर्ड अपनी जगह है, आप अपनी जगह है। तो ये सब किसकी वजह से? ये सब है उस यूनिवर्सल फोर्स की वजह से, जिस यूनिवर्सल फोर्स को हम क्या बोलते हैं? gravitation. gravitation को ही हम क्या बोल सकते हैं? यूनिवर्सल फोर्स। क्या बोलते हैं?
यूनिवर्सल फोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा? मैम इसी को हम बोलते हैं यूनिवर्सल फोर्स, है ना। अब हम पढ़ेंगे मैम GRAVITATION यानी कि गुरुत्व आकर्षण क्या होता है। अब हम क्या पढ़ेंगे? गुरुत्व आकर्षण क्या होता है। तो बहुत साफ साफ शब्दों में याद रखिए, ये मैंने पीसीएस तक के नोट्स बनाए हैं, ये मैंने पीसीएस तक के नोट्स बनाए हैं और अपने पीसीएस तक के नोट्स मैं आप लोगों के साथ क्या कर रही हूँ, शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आपको डेफिनेशन पढ़नी है किसकी मैम? सबसे पहले डेफिनेशन पढ़नी है GRAVITATION की। किसकी? GRAVITATION की। कमेंट्स आ रहे हैं एक बार, संजू ब्रो GRAVITATION बिल्कुल गुड इवनिंग, संजय जी बिल्कुल गुड इवनिंग। कब से मनाते हैं, कब से मनाते हैं? आज मनाया जाता है, 21 जून को मनाया जाता है आपका अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। कैलेश्वर कह रहे हैं आपका नाम क्या है? My name is Niharika Singh Rathore and प्यार से बच्चे मुझे धासु मैम कहते हैं, ठीक है। चलो जी, तो आगे बढ़ते हैं। राम राम जी, ठीक है। रा-, रामंजन कह रहे हैं मैम राम राम, यस बिल्कुल, योग दिवस है, योग करके रखिए। आलोम विलोम होते हैं, कपाल भारती होते हैं ना, प्रणाम आसन होते हैं, सूर्य नमस्कार करके रखिए, माइंड एक्टिव रहेगा तो पक्का पीसीएस क्लियर हो जाएगा, है ना, ssc से ऊपर पीसीएस जाएगा। चलिए तो मैम GRAVITATION गुरुत्व आकर्षण क्या है? मैम यह एक प्रॉपर्टी है। यह क्या है? एक प्रॉपर्टी है, यह एक गुण है जो किसकी वजह से पैदा होता है? मैम एक बल की वजह से पैदा होता है और उसी बल को हम क्या बोलते हैं? GRAVITATION बोलते हैं। तो पहले पढ़ेंगे इस गुण का मतलब क्या है, ये प्रॉपर्टी क्या कहती है। एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसमें बड़े-बड़े पिंड आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? GRAVITATION बोलते हैं। GRAVITATION क्या है? Manoj Singh thank you. PDF, PDF तो तब मिलेगा तब आप हमारी ऐप को इंस्टॉल करेंगे, ऐप के अंदर पीडीएफ डला हुआ है। मैम हिंदी में लिखिए। शंभू कुमार आपने फिर छोटी बात कर दी, क्या लिखूं बच्चा, ऑलरेडी हिंदी में लिखा हुआ है। इस लाइन का मतलब हिंदी में लिखा हुआ है। अरे मुझे हिंदी तक आने तो दो मेरे कद्दूलाल, बिना हिंदी में आए कैसे करोगे? साल भर योग किया नहीं, आज ज्ञान दे रहे हो, वाह मैम। आर्मी जी आपको पता है कि हम योगा करते हैं नहीं करते, आपके मेरे घर में आके देखते हैं। अब ना मतलब ऐसे बच्चे तो सच में इरिटेट करते हैं, ठीक है, आपको नहीं करना आप मत कीजिए, लेकिन फालतू की कंट्रोवर्सीज क्यों पैदा करते हैं। रजक सेम टू यू, देखा बेटा सेम टू यू, ठीक है। चलिए जी आगे देखते हैं। अब मैम गुरुत्व आकर्षण का जो गुण है, इस गुण को ही हम हिंदी में क्या बोलेंगे, इस गुण को हम हिंदी में क्या बोलेंगे? तो गुण को क्या बोलते हैं? प्रत्येक बड़े-बड़े पिंड जब एक दूसरे को आकर्षित करते हैं उनके द्रव्यमान द्वारा, तो इसी प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? गुरुत्व आकर्षण बोलते हैं। यानी कि ma'am property by which heavy massive body attract each other. यहाँ पे लड़का लड़की की अट्रैक्शन नहीं हो रही, यहाँ पे क्या हो रहा है मैम, बड़ी बड़ी हैवी हैवी बॉडीज जिनका मास बहुत ज्यादा होता है, जब वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, इसी इसी प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? GRAVITATION बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
मैम इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? Gravitation. विजेंद्र बेटा मैं थर्सडे को करा दूंगी, ठीक है, थर्सडे को करा दूंगी। मौज कर दी, मौज तो रहती है लेकिन कई लोग आप जैसे फिर कई बार इरिटेट कर देते हो। चलो जी, अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस है जो आपके आईएएस के अंदर और एमपीपीसीएस या फिर जो भी आपके पीसीएस लेवल है वहां पूछे गए हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन क्या है कि थ्योरी ऑफ ग्रेविटी, जी हाँ, ग्रेविटी की जितना भी सिद्धांत है, जो ग्रेविटी का गुरुत्व आकर्षण का जो, जो सिद्धांत है, गुरुत्व आकर्षण का सिद्धांत इसाक न्यूटन ने कहाँ लिखा? तो यह लिखा था इन्होंने 1887 में। कहाँ लिखा था? 1887 में। और कौन सी बुक में लिखा था? Mathematical principle of natural philosophy. कहाँ लिखा था? Mathematical principle of natural philosophy. ये पूछा गया क्वेश्चन कहाँ है? एमपीपीसीएस प्री 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है कि सर इसाक न्यूटन ने थ्योरी ऑफ ग्रेविटी यानी कि गुरुत्व आकर्षण का सिद्धांत अपनी कौन सी किताब में लिखा और कौन से साल में लिखा? तो साल क्या है? 1887 और बुक का नाम क्या है? Mathematical principles of natural philosophy. Sorry ma'am मजाक था, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। आकर्षित क्यों करते हैं बेटा? यही तो प्रॉपर्टी होती है gravitation की, ग्रेविटेशनल फोर्स है तभी तो आकर्षित करेंगे पीयूष चौहान, वरना कैसे आकर्षण होएगा? है किसी को देख के आपके दिल की धड़कन क्यों दूर धड़कती है? क्योंकि शायद कहीं ना कहीं क्या होता है वो आपको पसंद आ जाता है। तो जब दो बॉडीज आपस में एक दूसरे को पसंद करती है तब वो अट्रैक्ट करती है। मैम कमेंट्स को इग्नोर करो। संजय जी मैं कमेंट्स को इग्नोर कर रही हूँ, लेकिन कुछ बच्चों के डाउट्स देखने पड़ते हैं, ठीक है। चलिए जी, तो पहला आर्टिकल आप लोगों ने पढ़ लिया कि इसाक न्यूटन ने 1887 में अपनी एक किताब जिसका नाम था mathematical principle of natural philosophy के अंदर क्या दी थी? मैम थ्योरी ऑफ ग्रेविटी दी थी। अब क्वेश्चन क्या आता है, इसाक न्यूटन का समर्थन किसने किया? क्वेश्चन आता है कि इसाक न्यूटन का समर्थन किसने किया था? ऐसे कौन से भारतीय फिलोसफर थे जिन्होंने इसाक न्यूटन का समर्थन किया? अंशुल राधे राधे जी, राधे राधे, ठीक है। चलो, ब्रह्मगुप्ता ने, किसने? ब्रह्मगुप्ता ने। जी हाँ, ब्रह्मगुप्ता हमारे भारतीय फिलोसफर थे जिन्होंने न्यूटन का समर्थन किया था यह कह के कि जो भी वस्तु होती है वह पृथ्वी के केंद्र की ओर झुकती है, यानी कि gravitation के बारे में ब्रह्मगुप्ता ने किसका समर्थन किया? न्यूटन का। यह क्वेश्चन आईएएस प्री 1995 में पूछा गया क्वेश्चन है कि जितने भी पिंड होते हैं वह पृथ्वी के केंद्र की ओर झुकते हैं। न्यूटन का समर्थन इस बात में किसने किया था? ब्रह्मगुप्ता ने किया था। किसने किया था? मैम ब्रह्मगुप्ता ने किया था। Ma'am mass let weight gravity होगा, बच्चा शांति रखो। मास क्या होता है? नाइदर भी जीरो, मास कभी जीरो नहीं होता, लेकिन वेट जीरो होगा। तो वेट जीरो होगा तो ग्रेविटी नहीं होगी, लेकिन मास कैसे जीरो हो जाएगा बच्चा? जितना आपका इलाका है, क्या इलाका खत्म कर दोगे? क्या आप वन बी एच के से हाफ बी एच के हो जाओगे? नहीं हो सकते, ठीक है। तो यहां से ये दो क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब हम मूव करेंगे अगली स्लाइड पे। तो अगली स्लाइड पे क्या है? तो अगली स्लाइड पे है हमारा फॉर्मूला। जी हाँ, अगली स्लाइड पे क्या है? फॉर्मूला। और फॉर्मूला से पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे? मैम ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ेंगे, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? Gravitational force.
इसको मैंने क्या बताया था मैम, ये यूनिवर्सल फोर्स है। कैसी है? यूनिवर्सल फोर्स। अब कोई पूछे मैडम यूनिवर्सल फोर्स कैसी होती है? जो पूरे ब्रह्मांड में पाई जाती है, जो पूरे ब्रह्मांड के अंदर पाई जाती है, उसी को हम क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल फोर्स बोलते हैं। अब इसके बारे में आपको दो बातें याद रखनी है। संसार का सबसे कमजोर बल है, यानी कि the weakest force in universe कौन सी है मैम? ग्रेविटेशनल फोर्स है। गुरुत्व आकर्षण बल संसार का सबसे कमजोर बल है। उसके बाद अगला आर्टिकल क्या है कि इसका नेचर कैसा होता है? हमेशा आकर्षित करती है, ऑलवेज अट्रैक्टिव इन नेचर। हमेशा क्या करती है? Always attractive in nature. Shivam कह रहे हैं ma'am Ram Ram, good evening, good evening. ठीक है, यूनिवर्सल फोर्स होती है, जी हाँ यूनिवर्सल फोर्स होती है, ठीक है। और ये कैसी होती है मैम? बहुत ही वीक होती है, सबसे कमजोर होती है। और इसका नेचर कैसा होता है कि यह हमेशा क्या करती है? एक दूसरे को आकर्षित कराने में हेल्प करती है। इसके बाद यहाँ से क्वेश्चंस आपके ssc लेवल में आए थे, यहाँ से क्वेश्चंस आपके ssc लेवल के अंदर आते हैं। ये हम क्या पढ़ रहे हैं? अब हम पढ़ेंगे इफेक्ट्स ऑफ gravitation, यानी कि गुरुत्व आकर्षण के प्रभाव। अब हम क्या पढ़ेंगे बच्चा? अब हम लोग पढ़ेंगे गुरुत्व आकर्षण के प्रभाव। तो सबसे पहला जो आर्टिकल है वो क्या होता है मैम? ज्वार भाटा। क्या होता है? ज्वार भाटा। इसको हम क्या बोलते हैं? टाइड फॉर्मेशन। क्या बोलते हैं? Tide formation. अब आपसे पूछा जाए कि टाइड कैसे बनता है, कोई पूछे ज्वार भाटा कैसे बनता है, तो ये आर्टिकल सामने लिखा है। देखो बेटा, the moon gravity pulls on the earth. आप क्या कर रहे हैं बेटा? चंद्रमा के गुरुत्व आकर्षण को अपनी ओर कौन खींचता है? पृथ्वी। यानी कि अर्थ मून को अपनी ओर खींच रही है, अर्थ मून को अपनी ओर खींच रही है। जब अर्थ, जब अर्थ यानी कि जब पृथ्वी चांद को अपनी ओर खींचती है तब क्या पैदा होता है मैम? जब टाइड्स बनते हैं। क्या बनते हैं? टाइड्स बनते हैं। कैसे बनते हैं? As moon pass over the ocean, जब आपका जो चांद होता है वह समुद्र तल के ऊपर से पास होता है तब क्या होता है मैम? समुद्र के अंदर क्या होता है? एक उभार पैदा होता है और इसी उभार को हम क्या बोलते हैं? टाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टाइड। तो टाइड्स कैसे बनते हैं? जब अर्थ मून को अपनी ओर खींचती है तो मून जब ओशियन के ऊपर से पास होता है उस टाइम समुद्र के पानी में क्या होता है? एक उभार पैदा होता है और उसी उभार से क्या बनता है मैम? उसी उभार से बनता है आपका क्या? टाइड बनता है। क्या बनता है? टाइड बनता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे ये आर्टिकल मैंने आपको दिखाई ही दिया है। क्या होता है? जब आपकी दो बॉडीज आपस में क्या करती हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, तब क्या बनती है मैम? ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है। तब क्या लगती है? ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है। और अगर आर्टिकल देखा जाए तो बच्चा ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला देखो।
एक बड़ा करना था, बस इतना ही छोटा हो गया। देखो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या जाता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला बहुत सिंपल सा है। फॉर्मूला क्या होता है मैम? फॉर्मूला होता है M one M two G upon में आर स्क्वायर। जी हाँ, फॉर्मूला क्या होता है? F is equal to G M one M two upon में आर स्क्वायर। अब अगर किसी बच्चे ने इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा है तो पता पड़ जाएगा ये आर क्या होता है मैम, दो पिंड के बीच का डिस्टेंस होता है। दो पिंड के बीच का डिस्टेंस यानी कि दो पिंड के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं मैम? दो पिंड के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रेडियस। ठीक है, तो ये है आपका फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशन। ये क्या है मैम? ये है हमारा फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशन। इसके बाद अब आपको अगला आर्टिकल क्या पढ़ना है, तो हम क्या पढ़ रहे थे मैम? हम लोग पढ़ रहे थे इफेक्ट्स। क्या पढ़ रहे थे हम लोग? इफेक्ट्स पढ़ रहे थे। चलो जी अगला आर्टिकल देख लेते हैं। ये देखिए आप सबके सामने डायग्राम, ये देखिए आप सबके सामने डायग्राम, और ये डायग्राम क्या कहता है, क्या कहती हैं ये तस्वीरें? जल्दी से बताइए क्या कहती हैं ये तस्वीरें। क्लास परचेज किए तो बताइए, बताइए। हेलो जी, hello Ajay, Ajay hello hello. चलिए मयंक झा, बहुत जल्द हो जाएगा बच्चा, बहुत जल्द हो जाएगा। आज मैंने यूपीएसआई की और CGL वालों की फिजिक्स पूरी करी है, बहुत जल्दी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। मेरा नाम ले लो, मन्नू कुमार नाम ले लिया, बट वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया। मतलब 92 students are watching and likes are just 81, 81 मतलब लाइक दुगने होने चाहिए। अब तुमने लाइक भी घटा दी और तुमने वाचिंग्स भी घटा दी, ऐसे कैसे होएगा? पढ़ तो लो पहले, मेरे वाचिंग्स बढ़वाओ, लाइक बढ़वाओ, फिर मैं आपको आगे और बताऊंगी। चलिए बेटा ये देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, कोई भी पत्थर अपनी जगह फिक्स है, किसकी वजह से मैम? ग्रेविटेशन की वजह से। इसी या फिर क्या होता है, जब भी आप स्पेस में जाते हैं तो आप उड़ने लग जाते हैं, तो स्पेस में आप क्यों उड़ते हैं मैम? स्पेस में हम उड़ते हैं लैक ऑफ ग्रेविटेशन की वजह से। तो ग्रेविटेशन में क्या होता है मैम, पृथ्वी क्या करती है, प्रत्येक वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है। पृथ्वी क्या करती है, प्रत्येक वस्तु को केंद्र की ओर खींचती है। यानी कि मैम ग्रेविटेशनल फोर्स का काम क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स कैसे एक्ट करती है ma'am? It, it focus object towards the centre of earth. यह हमेशा किसी भी वस्तु को क्या करेगी, पृथ्वी के केंद्र की ओर खींचना पसंद करती है, ठीक है। चलिए बेटा इसके बाद क्या है ma'am, second point, planet revolve around the sun. जी हाँ, जितने भी हमारे ग्रह होते हैं वह सूर्य की क्या करते हैं, परिक्रमा लगाते हैं, है ना। जैसे जब सात फेरे होते हैं तो क्या करते हैं, दूल्हा दुल्हन आग के चारों ओर फेरे लगाते हैं। इसी तरीके से जितने भी आपके प्लैनेट्स होते हैं ये क्या करते हैं मैम, सूर्य के चारों ओर क्या लगाते हैं, राउंड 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 लगाते हैं। किसकी वजह से? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से, क्योंकि सन क्या करता है, ग्रेविटेशनल फोर्स इन प्लैनेट्स को अट्रैक्ट करवाने में हेल्प करता है। आगे देखिए।
All object attract each other in universe. संसार के अंदर, ब्रह्मांड के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट्स पाए गए हैं, जब वह एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, कौन सी प्रॉपर्टी मैम? GRAVITATION की प्रॉपर्टी। किसकी वजह से? GRAVITATION की प्रॉपर्टी। प्रदीप सुनो मैम, मेरी फर्स्ट क्लास है, सुन लिया जी, आपकी फर्स्ट क्लास है। उम्मीद है, धन्यवाद जी, गुड, बिल्कुल, हाँ हाँ बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। हिंदी मीडियम भी दीजिए। अरे नलायको, इंग्लिश हिंदी क्या नहीं लिखा, तुम तो बिल्कुल ही कतई हद करती, ठीक है। अब हर चीज मैं हिंदी में लिख दूं फिर तुम क्या सीखोगे? एक आध लाइन तो हिंदी में मिस करनी पड़ती है ना, क्योंकि कुछ लाइन इंग्लिश हिंदी की बहुत सिंपल होती है। आगे देखिए, rain drop falling down side towards the earth. क्या अब इस लाइन का मतलब भी मुझे हिंदी में समझाना पड़ेगा? अरे बारिश की बूंदें जमीन पे आना, बारिश की बूंदें जमीन पे आना किसका एग्जाम्पल है मैम? GRAVITATION का ही है। अब ऐसा तो है नहीं कि पानी नीचे से ऊपर जाता है, बता तो जाएगा, तो आप भी गिरेंगे छत से, तो छत से गिर के कहाँ आएँगे? नीचे आएँगे। आम पेड़ से टूट के कहाँ आएगा? नीचे आएगा। न्यूटन के ऊपर क्या गिरा मैम? सेब गिरा। कहाँ से आया? ऊपर से नीचे आया। तो ये सब चीजें क्या है मैम? GRAVITATION है। ये सब चीजें क्या है मैम? GRAVITATION है। अब देखो बच्चा, ये वाला जो आर्टिकल है, this is the most important article, और कम से कम आप मान के चलो 15 टाइम्स ssc ने यहाँ से क्वेश्चन पूछा है। 15 टाइम्स ssc ने यहाँ से क्वेश्चन पूछा है। अब क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे गए हैं, तो मैम क्वेश्चन सीपीओ के अंदर भी आए हैं, क्वेश्चन chsl के अंदर भी आए हैं और क्वेश्चन cgl के अंदर भी आए हैं। इंक्लूडिंग दिस आपके रेलवे के जो एग्जाम्स होते हैं, ग्रुप डी वगैरह के जो एग्जाम्स होते हैं, वहां भी क्वेश्चंस आए हैं। इसके अलावा जो आपके टीचिंग एग्जाम्स होते हैं वहां भी क्वेश्चन आए हैं। मैडम ऐसा क्या है बेटा, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये एक वीआईपी आर्टिकल है। जी हाँ, इसको हम बोलते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ GRAVITATION, और इसी को क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION। यानी कि जब सेब नीचे आया तो न्यूटन ने क्या बताया, यहाँ पे अपना एक नियम लगा दिया, और इसी नियम को हम क्या बोलते हैं? न्यूटन्स लॉ ऑफ GRAVITATION बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं? न्यूटन्स लॉ ऑफ GRAVITATION। बहुत जल्द आ रहा है बेटा, कब लाइव आती हूँ मैं? 5 बजे ही लाइव आती हूँ। मैं कुछ दिन से लाइव नहीं आई थी, 3-4 दिन मैंने छुट्टी ली थी अपने बीएड के एग्जाम्स की वजह से, ठीक है। मेरा टाइम है 5 बजे, क्योंकि मैं 5 बजे पैदा हुई थी तो 5 मेरा लकी नंबर है, तो मैं आपसे मिलती हूँ 5 बजे। चलो जी, आप लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं कर रहे, आप लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं कर रहे, मैं आज आपके कहने पे थ्योरी क्लास लेके आई हूँ। अब लाइक एंड शेयर कर दो, लाइक एंड शेयर कर दो फटाफट से। अब देखो बेटा, न्यूटन्स लॉ ऑफ GRAVITATION को ही हम क्या बोलते हैं? यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION। एक क्वेश्चन यहीं से बन जाता है, एक आपका क्वेश्चन यहाँ से सेटअप हो जाता है कि न्यूटन्स लॉ ऑफ GRAVITATION का एक नाम क्या होता है, तो Newton's law of charger battery low है।
ठीक है, तो न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation को ही हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation कहते हैं। अब मैडम ये फॉर्मूला क्या कहता है, यानी कि ये नियम क्या कहता है, तो ये नियम दो चीजें कहता है। ये नियम क्या कहता है, दो चीजें कहता है। क्या कहता है, यहाँ देख लो, यहाँ देख लो कि ये नियम क्या कहता है। ये नियम कहता है कि यदि दो वस्तु, यदि दो पिंड, यदि दो ऑब्जेक्ट, ये है रिंकी और ये है पिंकी, ये है आपकी रिंकी और ये है आपकी पिंकी। अगर रिंकी और पिंकी एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, मान लो रिंकी और पिंकी दो बहनें हैं और यह एक जगह खड़ी हुई है और इनकी दूरी है आपकी आर, यह आर दूरी पे खड़ी हुई है। अब ये क्या कर रही है, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। तो जब ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी तो इनके बीच का आर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और इनके बीच बल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हम कहते हैं कि इनके बीच लगने वाला बल प्रोपोर्शनल होता है किसके, इन दोनों के मास के प्रोडक्ट के। और मैम जो दूरी होता है उसके साथ कैसा होता है, इनवर्सली होता है। दूरी के साथ कैसा होता है, इनवर्सली होता है। अब जब हमने इस फॉर्मूले को सेट किया, जब हमने इस फॉर्मूले को सेट किया तो ये फॉर्मूला बन गया कुछ कुछ इस तरीके से। अब इसको हमने क्या बोला मैम, ये था हमारा कांस्टेंट, ये हमारा क्या था, कांस्टेंट। जब इस कांस्टेंट को हमने हटाया, जब इस कांस्टेंट को हमने हटाया तो हमें क्या मिल गया मैम, जी मिल गया। जब इस कांस्टेंट को हमने हटाया तो हमें क्या मिल गया मैम, जब इस कांस्टेंट को हमने हटाया तो हमको क्या मिल गया, जी। और जी को क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। कई बार प्रैक्टिस सेट मैंने कराए हैं और वहां देखना कि मैम ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू पूछी गई है, इसकी एसआई यूनिट पूछी गई है, या फिर इसकी खोज किसने करी वो भी पूछी गई है। मैंने बोला gravitation के अंदर केपलर्स लॉ और आपका universal law of gravitation important article है, इसलिए कह रही हूं प्लीज इसको छोड़ मत देना। न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation को बोलते हैं यूनिवर्सल लॉ ऑफ gravitation. यह कहता है कि दो पिंड के बीच में लगने वाला बल उनके मास के समान अनुपाती होता है और उनकी दूरी के व्युत्क्रमानुपाती यानी कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और यही आर्टिकल मैंने यहाँ पे लिख दिया, यही आर्टिकल मैंने क्या लिख दिया, लिख दिया। देखो बच्चा, आर क्या है, दोनों के बीच की दूरी। आर क्या हो जाएगा मैम, दोनों के बीच की दूरी। ये आपकी रिंकी हो गई और ये क्या हो गई, पिंकी। जब दोनों पास आएंगे तो आर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब क्वेश्चन यहां से पूछा गया है, कहां पे, आपके cgl 2017 में, cgl 2017 में और chsl 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है कि ये जो जी है इसको बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। इसकी खोज किसने करी? क्वेश्चन क्या था? जो आपका जी है, जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसकी खोज किसने करी? तो बच्चा इसकी खोज लॉर्ड हेनरी कैवेंडिश ने लगभग 1978 में करी। लगभग मतलब एग्जैक्टली नहीं पता, बट आईएएस के अंदर पूछा गया क्वेश्चन था, तो आईएएस वालों ने ऑप्शन क्या दिया था? यूपीएससी ने ऑप्शन 1798 दिया था, और एग्जैक्ट नाम क्या है? लॉर्ड हेनरी कैवेंडिश ने करी थी। लाइट कम कर दो, लाइट तो कम ही है बेटा, ऑलरेडी एक ही लाइट जल रही है। स्पेलिंग गलत है बेटा, स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है, क्या कर सकते हैं, टाइपिंग टीम ही तो है, इंसान ही तो है, गलतियां हो जाती हैं। Prabhu Kumar good evening, gravitational है, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। Brahmjeet how are you? I am good, what about you? ठीक है, ब्रह्मजीत कह रहे हैं हेलो धासु मैम, बिल्कुल स्क्वायर, अरे तो स्क्वायर ही तो लगाया है नालायक को, कहाँ नहीं लगाया, देखना कहाँ नहीं लगाया, स्क्वायर तो लगा, लगा तो दिया। तुम तो बिल्कुल ही वो करते हो, मतलब अपने कमेंट्स करते रहोगे करते रहोगे करते रहोगे, बहुत गलत बात है, बहुत गलत बात है, इस तरीके से नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए, लॉर्ड हेनरी कैवेंडिश ने खोज करी थी किसकी मैम? ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की, और मैंने बोला कि 2021 chsl में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलो जी, हाँ एक पार्टिकल, अशोक कह रहे हैं मैम एक पार्टिकल आप और एक हम, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग भी अट्रैक्ट कर रहे हैं किसकी वजह से मैम? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। अब देखिए बच्चा मैम इसकी वैल्यू कितनी होती है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू कितनी होती है? ये इसकी एक लॉन्ग वैल्यू है जो कि एग्जाम में इतनी लॉन्ग नहीं आएगी, तो आपको इसकी शॉर्ट वैल्यू याद रखनी है six point six seven into ten की power minus eleven, six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू। और कोई पूछे इसकी यूनिट क्या होती है, तो बच्चा इसकी यूनिट क्या होती है? Newton metre square per kilogram. कैसे निकली एक बात देखो, फॉर्मूला क्या था? F is equal to G M one M two upon में R square, is it ma'am? यही फॉर्मूला था जी मैम, यही फॉर्मूला था। अब मैंने क्या जी की वैल्यू निकालनी है तो फॉर्मूला क्या बनेगा मैम? अगर हमको जी की वैल्यू निकालनी है तो फॉर्मूला कैसे सेटअप होएगा, ये देखिए फॉर्मूला बहुत सिंपल सेटअप हो जाएगा, G is equal to F into में आर स्क्वायर, एफ इंटू में आर स्क्वायर अपॉन में M one M two upon में M one M two. Force की यूनिट क्या होती है बच्चा? न्यूटन होती है। आर के लिए क्या लेंगे मैम? मीटर, क्योंकि डिस्टेंस है तो दो बार आ जाएगा। मास के लिए क्या लेंगे मैम? किलोग्राम, तो एक किलोग्राम ये और एक किलोग्राम ये, इनकी मल्टीप्लाई तो वैल्यू क्या आ गई? Newton metre square per kilogram square. Values निकालनी सीख लीजिए। ऑलरेडी मैंने आपको यूनिट्स एंड डायमेंशन कराया है, जहां मैंने आपको वैल्यूज निकालनी सिखाई है। राधे राधे राजकिशोर राजपूत, राधे राधे, ठीक है बच्चा। तो ये वैल्यूज आपको मैंने निकालनी सिखाई है, ठीक है। और ऑलरेडी जो बच्चे कह रहे हैं, मैंने यहाँ पे पहले ही टू लगा दिया था, क्यों बच्चे टाइपिंग मिस्टेक कभी-कभी हो जाती है तो क्या कर सकते हैं, हम उनको डांट तो नहीं सकते हैं, बेटर है कि हम लोग जहाँ एरर आए वहां पे ठीक कर सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कहाँ पूछा गया था, एनटीपीसी 2021 में। ये वाला जो लाइन है, ये लाइन बेटा मेरे एनटीपीसी 2021 में। वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं कर रहे आप, वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं कर रहे भाई, प्लीज चैनल इंडियन बॉय के चैनल को सपोर्ट कर दो। अरे नलायको, पहले तुम यहाँ तो पढ़ लो, मतलब इतनी इंपॉर्टेंट मैं थ्योरी करा रही हूँ, ये थ्योरी आपके सीडीएस वालों तक के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आपको अपने चैनल की पढ़ी है, बहुत गलत बात। Santosh Kumar good evening dear, good evening. Dhakar madam प्रणाम, ब्रजेश यादव धन्यवाद जी। हाँ जानवी अग्रवाल, मैं आपको बता दूं मेरी क्लास होती है 5 पीएम, मेरी क्लास होती है 5 पीएम और मेरी क्लास का टाइम होता है Monday to Saturday, Monday to Friday कर रही हूँ, मंडे टू फ्राइडे मेरी क्लास का टाइम होता है, मतलब सोमवार से शुक्रवार तो मैं मिलती हूँ। और कल मैं कुछ स्पेशल लेके आने वाली हूँ, कल मैं आपके लिए जो प्रैक्टिस सेट लेके आऊंगी, बहुत ही कमाल वाले प्रैक्टिस सेट लेके आने वाली हूँ और ऐसे क्वेश्चंस करके आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। तो कल की धमाके वाली क्लास जरूर देखना। और परसों मैं क्या कराऊंगी, परसों मैं कराऊंगी बल्क प्रॉपर्टीज, विस्कोसिटी क्या होता है, सरफेस टेंशन क्या होता है, है ना, लॉ ऑफ फ्लोटेशन क्या होता है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या होता है। परसों मैं फिर से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने जा रही हूँ, तो मैं बताती हूँ कि डैम श्योर पढ़ के मजा आएगा, तो क्लास नहीं छोड़नी। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दो। गुड इवनिंग। वैल्यूज निकालने वाले क्वेश्चन, अंकित सरकार, वैल्यूज निकालने वाले क्वेश्चन आते हैं, वो न्यूमेरिकल पोर्शन है, मैं सिर्फ थ्योरी पोर्शन करा रही हूँ यूट्यूब पे, ठीक है। न्यूमेरिकल पोर्शन करना है तो आप हमारा पेड कोर्स परचेस करें जीएस स्पेशल का, और उस स्पेशल बैच में हम आपको न्यूमेरिकल्स भी कराते हैं, ठीक है। यहाँ सिर्फ हमको थ्योरी करानी है, यहाँ मैं आपको थ्योरी समझाने के लिए आई हूँ। अब देखिए बेटा, ये आर्टिकल क्या कहता है, ये आर्टिकल कहता है gravitational force is a central as well as conservative force, यानी कि एक तो यह केंद्रित बल है, एक तो आप लिखेंगे मैम यह एक तो केंद्रित और यह संरक्षित बल भी है। कैसा है? संरक्षण बल भी है, यानी कि मैम यह सेंट्रल फोर्स तो है और साथ में कैसा है, कंजर्वेटिव फोर्स भी है मैम, यानी कि यह संरक्षण बल भी है, ठीक है। अब देखिए यहां से जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, ये सारे आर्टिकल्स पीसीएस के अंदर पूछे गए हैं, ये सारे आर्टिकल्स पीसीएस के अंदर पूछे गए हैं। और जिसने कहा ना कि मैम न्यूमेरिकल वैल्यू निकालने के लिए आती है, मुझे लगता है उसने आज तक कोई एग्जाम नहीं दिया। न्यूमेरिकल वैल्यू साउंड से निकालने के लिए आएगी, इलेक्ट्रिसिटी से निकालने के लिए आएगी, मोशन से निकालने के लिए आएगी, GRAVITATION से कहां से आज तक कोई न्यूमेरिकल वैल्यू निकालने के लिए आई है। एक वैल्यू आती है किसके ऊपर, weight of weight on moon and weight on earth, बस इसके अलावा कोई न्यूमेरिकल वहां से आता ही नहीं है। तुम पता नहीं कहां कहां सोए हुए हो, ठीक है।
चलो जी, अब यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। Mercury and Venus planet have no natural satellite, यानी कि जो मरकरी और वीनस प्लेनेट है इनके पास कोई भी अपना प्राकृतिक उपग्रह नहीं होता, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या पढ़ेंगे, Earth has one natural satellite, पृथ्वी के पास एक ही अपनी प्राकृतिक उपग्रह है और इस उपग्रह का नाम आप सबको पता है, चांद मेरा दिल चांदनी हो तुम, है ना। हाँ, तो मैम अर्थ की जो हमारी सैटेलाइट है इसका नाम क्या है, मून। क्या नाम है, मून, है ना। रंग रंग भरे काजल से, तेरे नैनों के बादल से, मैंने इस दिल पे लिख दिया तेरा नाम, है ना। चांदनी हो मेरी चांदनी। चलो चांदनी को छोड़ो, ये डायग्राम किसका है, ये डायग्राम फ्री फॉल का है। तो फ्री फॉल को करने से पहले जरा ऊपर के आर्टिकल पढ़ लो, वरना डायग्राम रुक जाएगा। चलो मार्स हैज, ओहो फिर रुक गया, Mars has two little satellites. जो हमारा मार्स प्लेनेट है इसके पास में दो छोटे छोटे उपग्रह होते हैं और जुपिटर के पास कितने उपग्रह हैं मैम, जुपिटर के पास 79 उपग्रह हैं। कितने हैं, 79 उपग्रह होते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें मैक्सिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट्स किसके पास है, तो बच्चा मेरे मैक्सिमम नंबर ऑफ सैटेलाइट्स है शनि ग्रह के पास। किसके पास, जय शनिदेव के पास, यानी कि शनि ग्रह के पास क्या है, सबसे ज्यादा उपग्रह कितने हैं मैम, 82 के अराउंड है। और यह खोज कब की गई थी, यानी कि हमारा जो शनि ग्रह है, शनि ग्रह के ऊपर कितने उपग्रह हैं, 82। इसकी जो रिसेंट खोज थी कब करी गई थी मैम, अक्टूबर 2019 में। जी हाँ, अक्टूबर 2019 में शनि ग्रह के ऊपर क्या खोजे गए, शनि ग्रह के ऊपर 20 नए चांद खोजे गए और इन नए चांद को मिला के टोटल कितने उपग्रह हो गए थे, 82। ये क्वेश्चन पूछा गया है बिहार पीसीएस में, ये क्वेश्चन पूछा गया है बिहार पीसीएस में कि 20 नए चांद शनि ग्रह पे कौन से साल में खोजे गए मैम, अक्टूबर 2019 में खोजे गए और इनको मिला के टोटल वैल्यू कितनी हो गई थी, तो मैम इनको मिला के टोटल वैल्यू कितनी हो गई थी, 82 हो गई थी। कितनी हो गई थी, 82 हो गई थी। अब ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिस सेट में कराया है, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिस सेट 3 में कराया है, प्रैक्टिस सेट 3 देखना समझ में आएगा। मरकरी को अपना एक घूर्णन कंप्लीट करने के लिए, मरकरी को अपना एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने के लिए कितने दिन चाहिए मैम, 88। मरकरी को सन के चारों ओर अपना एक रेवोल्यूशन कंप्लीट करने के लिए कितने दिन चाहिए, 88 दिन चाहिए। अगर आपसे मैं पूछूं अर्थ, हमारी पृथ्वी को सन का एक रेवोल्यूशन करने के लिए कितने दिन चाहिए, जल्दी से कमेंट कर दो, जल्दी से कमेंट कर दो, फटाफट से कमेंट कर दो, जल्दी से कमेंट करो बेटा, जल्दी जल्दी कमेंट कर दो कि हमारा जो पृथ्वी होती है, हमारे पृथ्वी को सूरज के चारों ओर एक रेवोल्यूशन करने में कितने दिन चाहिए, जल्दी से कमेंट करो।
जल्दी से कमेंट कर दो बेटा। हाँ, जो आपका मरकरी होता है, अब मरकरी को एक पूरा घूर्णन करने के लिए कितने दिन चाहिए होते हैं मैम? 88। तो ऐसे ही पृथ्वी को एक पूरा रेवोल्यूशन करने के लिए, एक पूरा घूर्णन करने के लिए कितना समय चाहिए, जल्दी से बताइए। हिंदी कब पढ़ाओगी बेटा? मैं हिंदी नहीं पढ़ाती। Ankita good evening, good evening. Jagmohan ने आंसर दिया, गौरव ने भी आंसर दे दिया। हाँ, बेसिकली आप कितना ले सकते हैं, देखो क्वार्टर क्वार्टर को आप छोड़ दो, one by four, one by four को छोड़ दो तो एक बार में जाके लीप ईयर बन सकता है। तो ऑप्शन में आप क्या लिख सकते हैं बच्चा मेरे, ऑप्शन में आप 365 लिख देना। क्या लिख देना? 365 लिख देना, ठीक है। और अगर बाई चांस ऑप्शन में 365 भी दे दिया हो और 365, 365.5 दे दिया हो, मतलब 365 वन बाय फोर दे दिया हो, तब आप ये निशान लगा देना, ठीक है। तो बेसिकली तो आप यही निशान लगाएंगे, और अगर ये ऑप्शन में ना दिया हो तो आप क्या लगाएंगे, 365 वन बाय फोर निशान लगा देना, ठीक है। मनीष कुमार गुड इवनिंग, शायर धर्मवीर गुड इवनिंग, शिवम का आंसर सही, कृष्णा का सही, जगमोहन का भी सही, ठीक है। धासु क्यों लिख रखा है? शिवानी शर्मा आपको कोई दिक्कत है? धासु लिख रखा है तो है, आपको कोई दिक्कत है? हर किसी का एक कोड होता है, तो ये मेरा कोड है, आप ये आपका, आप अपना नाम कुछ भी रखिए, आपका निक नेम क्या है? मैंने कभी पूछा? ये मेरा निक नेम है, बच्चे मुझे प्यार से बुलाते हैं, मैं बुला देती हूँ, ठीक है। चलिए बेटा अब हम क्या पढ़ेंगे मैम, अब हम पढ़ेंगे फ्री फॉल क्या होता है। अब हम क्या पढ़ेंगे? Free fall. तो एक शरीर जब पृथ्वी की ओर आता है और उस पे बस और बस ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है और कोई बल नहीं लगता, तो उस टाइम उस शरीर को हम क्या बोलेंगे? फ्री फॉल बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Free fall. जब कोई पिंड पृथ्वी की ओर आता है, जब कोई पिंड पृथ्वी की ओर आता है तो उस पे केवल और केवल गुरुत्व आकर्षण बल सक्रिय होता है। इस टाइप की अवस्था को हम क्या बोलते हैं? फ्री फॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्री फॉल बोलते हैं। क्या कोई डाउट? बताओ बताओ जल्दी से, यहां तक कोई डाउट जल्दी बताओ। मैंने अभी तक आपको 3-4 स्लाइड बताई, यहां तक कोई डाउट? याद रखना मनीष कुमार गुड इवनिंग, ठीक है। बी आर खींचते तो आप भी बहुत हो, क्या खींच दिया बेटा? चलिए चलिए इंडियन बॉय कोई दिक्कत नहीं बच्चा, याद रखना मैम फ्री फॉल क्या होता है। कई बार बच्चे समझ नहीं पाते, कई बार बच्चे समझ नहीं पाते। इलेवेंथ क्लास तक मुझे भी नहीं पता था फ्री फॉल क्या होता है। फिर क्या हुआ, बीएससी के अंदर इतने गजब के टीचर्स मिले, हमारी डोली मैम मिली, हमारे प्रवीण सर मिले, उन्होंने कॉन्सेप्ट ही क्लियर कर दी। अगर टीचर अच्छा मिल जाएगा, देखो बेटा याद रखना कोई बच्चा नालायक नहीं होता, कोई बच्चा नालायक नहीं होता, बात होती है टीचर की गाइडलाइंस की। अगर लाइफ में एक अच्छा टीचर मिल जाए तो सब्जेक्ट पे कमांड हो सकती है। ट्वेल्थ क्लास तक मैं डम्ब थी साइंस में, क्यों? मैं 65-70% ले तो आई, लेकिन रट्टा मार के लाई, समझ नहीं आया।
लॉरेंस फोर्स क्या होता है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, कुछ समझ नहीं आया। लेकिन बीएससी में मैं जब गई तो वहां हमारे बेसिक्स तक क्लियर करा दिया हमारे टीचर्स ने, तब समझ में आ गया कि फ्री फॉल पे क्या हो रहा है, फ्री फॉल पे क्या हो रहा है। तो याद रखना कोई बच्चा नालायक नहीं होता अगर एक अच्छा टीचर मिल जाए, एक अच्छा गुरु अगर मार्गदर्शन कर दे तो जीवन में सफल होने से आपको कोई नहीं रोक सकता, इस बात को याद रखना। Suresh Kumar good evening, good evening, ठीक है। चलिए बच्चा, तो फ्री फॉल क्या होता है मैम? फ्री फॉल क्या होता है मैम? एक ऐसी कंडीशन जब सिर्फ आपके शरीर के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है और कोई फोर्स नहीं लगती, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं, ठीक है बच्चा। इसके बाद आगे की आर्टिकल क्या कहता है, आगे का आर्टिकल क्या कहता है? Acceleration produced by a body due to gravity is called acceleration due to gravity. जब कोई पिंड ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो क्या कर रहा है? त्वरण पैदा कर रहा है। क्या कर रहा है? त्वरण पैदा कर रहा है। किसकी वजह से? ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से। तो जब गुरुत्व आकर्षण बल की वजह से एक शरीर के अंदर त्वरण पैदा होता है तो उसी त्वरण को हम क्या बोलते हैं मैम? उस त्वरण को हम बोलते हैं एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। इस त्वरण को हम क्या बोलते हैं मैम? इस त्वरण को हम बोलते हैं एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और मैम इसका एक नॉर्मल सी वैल्यू कितनी लेके चलते हैं? 9.8 मीटर पर सेकेंड। और जब आप न्यूमेरिकल्स करते हैं एनडीए के अंदर या एयर एक्स ग्रुप के अंदर, तब इसकी वैल्यू कितनी दी जाती है? 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट है, यहाँ से इंपॉर्टेंट है, इस जी का मान बहुत आता है कि इस जी का मान, इस जी का मान कब कम होता है, कब ज्यादा होता है। अभी तक आप लोग कंफ्यूज हैं, अभी तक आप लोग कंफ्यूज हैं कैपिटल जी, बड़का जी और छुटका जी। अभी तक आप कंफ्यूज है बड़का जी और छुटका जी। अब मेरी एक कहानी सुनो, छुटका जी जो होता है वह अपनी वैल्यू बदलता रहता है, छुटका जी अपनी वैल्यू बदलता रहता है, लेकिन बड़े जी कैसे हैं? बड़े दिल वाले। तो बड़े जी का मान कभी नहीं बदलता, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का मान कभी नहीं बदलता। लेकिन अगर बात करें स्मॉल जी, तो मैम स्मॉल जी की वैल्यू बदलती है। स्मॉल जी को क्या बोलते हैं? एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, गुरुत्व आकर्षण बल के कारण पैदा होने वाला त्वरण। और इसका मान बेसिकली अब कितना लेके चलते हैं कैलकुलेशन के लिए 9.8। और अगर कैलकुलेशन हार्ड होती है तो एग्जामिनर आपको इसकी वैल्यू 10 दे देता है। क्या देता है? 10। अब देखिए यहाँ से आर्टिकल्स क्या है मैम, बहुत ही डीप कॉन्सेप्ट है। सबसे पहला पॉइंट, और याद रखना ये सारे फैक्ट्स, फैक्ट्स हैं और इन्हीं फैक्ट्स से क्वेश्चन GRAVITATION के अंदर आते हैं। कोई भी माई का लाल यहाँ से क्वेश्चन ना दे, ऐसा हो ही नहीं सकता। कोई कहे कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा तो अब तक मेरे कराए हुए प्रैक्टिस उठा के देखना, GRAVITATION से हर बार एक क्वेश्चन आया है, हर बार। यानी कि मैं मोशन के बाद मैकेनिक्स के अंदर GRAVITATION अपने आप में एक नंबर की वेटेज रखता है। 100% एक क्वेश्चन आपको GRAVITATION से देखने को मिलेगा और वही थ्योरी मैं करा रही हूँ, लेकिन आपका समर्थन चाहिए। पढ़ेंगे तो अपने लिए, नहीं पढ़ेंगे तो मेरे लिए।
चलो जी, बड़े की खोज बता तो दिया था, हेनरी कैवेंडिश ने करी थी, लॉर्ड हेनरी कैवेंडिश ने बड़े की, बड़े जी की खोज करी थी। रौनक जी कहाँ खोए हुए थे? चलो जी आगे देखते हैं। मैम जी, जी के बारे में क्या क्या बातें पढ़नी है। जो आपका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है यह किस किस चीज पे निर्भर नहीं करता? मैम यह आकार पे, आपकी आकृति पे और द्रव्यमान पे निर्भर नहीं करता। यानी कि जो आपका स्मॉल जी होता है यह किस पे निर्भर नहीं करता? मैम आकार पे, द्रव्यमान पे और माप पे निर्भर नहीं करता। ठीक है, अब मैम वैल्यू ऑफ जी कितनी कितनी होती है, अब हम क्या पढ़ेंगे, यहां से हम पढ़ेंगे वो क्वेश्चंस जो आपका ssc इंपॉर्टेंट पूछता है। सबसे पहला देखो, a moon is less than on earth. देखो अगर बात करें वैल्यू ऑफ जी, तो जी का मान चांद पे क्या होता है, कम होता है as compare to earth. G का मान चांद पे क्या होता है, एज कंपेयर टू अर्थ, और कितना होता है मैम, मून की वेलोसिटी कितनी होती है, one by six of earth होती है। कितनी होती है ma'am, one by six of earth होती है। और मैंने लास्ट प्रैक्टिस सेट जो कराया था वहां पे ऐसा ही एक मिलता जुलता न्यूमेरिकल भी कराया था। जी का मान चांद पर पृथ्वी से कम पाया जाता है, जिस कारण एक इंसान चांद पे ज्यादा कूद लेता है। जी हाँ, मैं यहाँ कूदूंगी तो मैं हाई जंप नहीं लगा पाऊंगी, लेकिन चांद पे आपने एक जंप लगाई आप बहुत ज्यादा हाई जाएंगे। क्यों मैम? वहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होती है, one by six of earth होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, आप चांद पर एक लंबी छलांग लगा सकते हैं। अब ये क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन क्या आया था कि कोई भी इंसान पृथ्वी की तुलना में चांद पर एक लंबी छलांग क्यों लगा सकता है? क्योंकि मैम वहां पे जी का मान क्या होता है, one by six of earth होता है। कितना होता है मैम, वहां पे जी का मान कितना होता है, one by six of earth होता है। ठीक है बेटा, इसके बाद में क्या है, इसके बाद में आपको यहाँ से देखो, इसके बाद में ये वाली वैल्यू मैंने आपको लिखवा दी है, ये वाली वैल्यू मैंने आपको लिखवा दी है, और इसके बाद में आज की क्लास का लास्ट टॉपिक, इसके बाद आज की क्लास का लास्ट टॉपिक हम क्या पढ़ेंगे, बड़का जी और छुटका जी के बीच रिलेशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये न्यूमेरिकल नहीं है बेटा, ये सिर्फ वैल्यू पूछी गई है कि बड़का जी और छुटका जी के बीच में रिलेशन क्या होता है। तो स्मॉल जी किसके बराबर होता है मैम, जी एम और आर। अब आप बोलेंगे मैडम ये आर और एम जी क्या है, तो टेंशन मत लो, मैंने इनकी वैल्यू लिख रखी है, मैंने इनकी वैल्यू लिख रखी है। ठीक है बेटा, इनकी सारी वैल्यूज लिख रखी है, तो आपको टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। ये डेरिवेशन मैंने करवा रखी है, डेरिवेशन आपके लायक लेवल का है नहीं, डेरिवेशन आपके लेवल का है नहीं, फिर मैं बता देती हूँ। देखो बेटा ये डेरिवेशन कैसे आई थी, देखो बेटा हमने क्या किया, हमने जी को ए मान लिया। अगर आप बोलेंगे मैम डेरिवेशन कैसे आई, तो डेरिवेशन देख लो एक बार। किसी को लगता है मैम डेरिवेशन, डेरिवेशन देखो बेटा, हमने ए को जी मान लिया, ए को हमने क्या मान लिया, जी मान लिया। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, F is equal to M into M A. अब क्या हो जाएगा, F is equal to M G. एक ही जगह क्या लिख दिया, जी लिख दिया, एक ही जगह क्या लिख दिया, जी लिख दिया। अब एक फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है मैम, एक फोर्स का फॉर्मूला होता है G M one M two upon में आर स्क्वायर. एक फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है ma'am? G M one M two upon में आर स्क्वायर. अब मैंने क्या किया, इस एम को, इस एम की वैल्यू पुट करी तो ये क्या हो जाएगा, फोर्स अपॉन में जी। ये क्या हो जाएगा मैम, फोर्स अपॉन में जी। और जब मैंने इसको कैलकुलेट करा तो मेरे पास मान क्या आ गया मैम, मेरे पास मान आ गया ये वाला। और एक होता है आपका, इसको हम क्या कर देते हैं मैम, इसको हम लोग निग्लेक्ट कर देते हैं। जिन बच्चों ने साइंस पढ़ी होगी उन बच्चों को ये आर्टिकल समझ में आ जाएगा। अब देखो बच्चा, यहाँ से छोड़ो, इस बात को समझो, यहाँ से समझो वैल्यूज क्या जाती हैं, यहाँ से वैल्यूज क्या जाती है। जो मैंने आपको बताया कि जो जी का मान होता है, जो जी का मान होता है वो कैसा होता है मैम, जी का मान कभी नहीं बदलता, बड़का जी का मान कभी नहीं बदलता, लेकिन मैम छुटका जी का मान क्या हो जाता है, जगह जगह बदलता रहता है। छुटका जी का मान जगह जगह बदलता रहता है। और this is the VVIP question, this is the VVIP question. देखो एक बार, अगर हम बात करें विषुवत रेखा की, अगर हम बात करें इक्वेटर की, तो इक्वेटर पे जी का मान कितना होता है मैम, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और जी का मान पोल पे कितना होता है, ध्रुव पे कितना होता है, तो मैम जी का मान ध्रुव पे होता है 9.8। तो यहाँ से एक क्वेश्चन निकल के आ गया। क्वेश्चन क्या निकल के आ गया कि जी की वैल्यू पोल पे ज्यादा होती है as compare to equator. G की वैल्यू पोल पे ज्यादा होती है एज कंपेयर टू इक्वेटर। और अगर बात करें केंद्र में, अगर बात करें पृथ्वी के केंद्र में, तो पृथ्वी के केंद्र में जी का मान कितना होता है, जीरो होता है। पृथ्वी के केंद्र में जी का मान कितना हो जाता है, जीरो। अब एक और क्वेश्चन लिखना कि मैम पोल पे जी का मान ज्यादा क्यों होता है। क्वेश्चन क्या है कि पोल पे जी का मान ज्यादा होता है, तो हम क्या लिखेंगे मैम, यहाँ पे इंसान का वेट मैक्सिमम होगा। अगर जी का मान ज्यादा है तो इंसान का वजन क्या हो जाएगा, मैक्सिमम, क्योंकि वजन को ही तो फोर्स खींचेगा, वजन को ही तो फोर्स खींचेगा। तो पृथ्वी का, इंसान का, इंसान का वेट कहाँ ज्यादा होता है, इक्वेटर पे या पोल पे? मैम पोल पे। पोल पे ज्यादा क्यों होगा, ध्रुव पे ज्यादा क्यों होगा? क्योंकि मैम ध्रुव पे ही जी की वैल्यू ज्यादा है। कितनी, 9.9 है। कितनी है मैम, 9.9 है। और जी की वैल्यू जीरो कहाँ होती है मेरे प्यारो? मैम जी की वैल्यू जीरो होती है सेंटर पे। सेंटर बोले तो मैम केंद्र, क्या होता है, केंद्र। बेटा ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, अगर कभी भी आपने सीपीओ का एग्जाम दिया है, chsl का एग्जाम दिया है, तो आप समझ जाएंगे कि मैम ने जो ये आर्टिकल लिखवाए हैं बहुत ही डीप ढूंढ ढूंढ के नोट्स लाई हूं बेटा। कोई लगे कि मैम याद करना, जो आज आधा gravitation आप लोगों ने पढ़ लिया तो आधे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। उठा के मॉक टेस्ट उठा के देखना, एक क्वेश्चन gravitation का मिलेगा, चाहे जी का मान पूछा जाए बड़का जी का, चाहे छुटका जी का, या फिर इनकी वैल्यू क्या होती है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION किसने दिया, जी की वैल्यू किसने निकाली, इन दोनों की ऐसा यूनिट्स वगैरह पूछी जाएंगी। इसके अलावा कि स्मॉल जी की वैल्यू ज्यादा कहाँ होती है, कम कहाँ होती है, बस पढ़ना आपको पड़ेगा। मिथिलेश यादव गुड मॉर्निंग। हाँ जी, रौनक सेंटर पे जीरो होता है। आकाश कुमार बहुत दिन बाद आई। हाँ बच्चा, थोड़ा सा बीएड के प्रैक्टिकल में बिजी थी ना, इसलिए थोड़े दिन बाद आई हूँ, ठीक है। चलो जी, तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे, यहां से हम क्लास की वैल्यू कल स्टार्ट करेंगे। आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। अब हम पढ़ेंगे रोटेशन के बारे में। अब हम क्या पढ़ेंगे बच्चा, अब हम पढ़ेंगे रोटेशन के बारे में। अब देखो बेटा, यहां से अगर आपको याद आए प्रैक्टिस सेट फोर, अगर आपने मेरा प्रैक्टिस सेट फोर की क्लास ली है तो वहां पे ये क्वेश्चन आया है। अगर आपने मेरे प्रैक्टिस सेट फोर की क्लास लिया तो वहां पे ये क्वेश्चन आया था, अगर पृथ्वी का घूर्णन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर पृथ्वी की रोटेशन बढ़ जाएगी तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी। अगर पृथ्वी का घूर्णन बढ़ेगा तो जी का मान क्या हो जाएगा, घट जाएगा, ठीक है। फिर क्वेश्चन था, अगर पृथ्वी का घूर्णन घटेगा तो जी का मान क्या हो जाएगा, मैम जी का मान इंक्रीज हो जाएगा। और यही क्वेश्चन मैंने प्रैक्टिस सेट फोर में कराया था, यही क्वेश्चन मैंने प्रैक्टिस सेट फोर में कराया था। अब देखो, अगर पृथ्वी ने घूमना ही बंद कर दिया, अगर पृथ्वी ने घूमना ही बंद कर दिया तब क्या होगा मैम, यदि पृथ्वी ने घूमना बंद कर दिया तो क्या होगा, जो हमारी जी की वैल्यू पोल पे है वही जी की वैल्यू किस पे हो जाएगी मैम, विषुवत रेखा पे हो जाएगी, यानी कि इक्वेटर पे हो जाएगी। तो दोनों वैल्यू कहाँ हो जाएगी? जयंत आ गया, I am new student for here. नहीं जयंत, जयंत आप मेरे पुराने स्टूडेंट हैं, ठीक है, और मुझे पता है। जयंत रेगुलर क्लास क्यों नहीं ली बच्चा, मेरे बीएड के एग्जाम्स है ना जुलाई में, तो तीन दिन के लिए मैं प्रैक्टिकल देने के लिए गई हुई थी, तो इसलिए मैं क्लास नहीं ले पाई थी, ठीक है। टेंशन ना लो, अब रेगुलर क्लास होएगी, कल भी होएगी परसों भी होएगी, ठीक है। I am sorry for that. अरे यार माफ कर दो, माफ दे दो हमको, हमका माफी दे दो, ठीक है यार, माफ कर दो। पता है क्या हुआ था, तीन दिन प्रैक्टिकल थे तो बीएड फाइनल ईयर के प्रैक्टिकल देने जाना बहुत जरूरी था, इसलिए मैं तीन दिन क्लास नहीं ले पाई थी, क्योंकि मैं बहादुरगढ़ में फंसी रह गई जाम में, और बस वगैरह का आपको पता है कितना इशू चल रहा है आजकल, है ना, तो इसलिए था। बट आज मैं I am on time and मैं आपके साथ हूँ जयंत, और इसी बात पे क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखो बेटा, मैंने क्या बोला, अगर हमारी अर्थ ने रोटेशन बंद कर दी, अगर हमारी अर्थ ने गोल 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 घूमना क्या कर दिया, बंद कर दिया, तो उस कंडीशन पे क्या होगा मैम, जीपी यानी कि ध्रुव के ऊपर जो गुरुत्व आकर्षण, जो आपकी गुरुत्व त्वरण की वैल्यू पाई गई है वही, और आपके विषुवत रेखा पे गुरुत्व त्वरण की वैल्यू क्या हो जाएगी मैम, एक समान हो जाएगी। हाँ, सांस फूल गई है, थक गई, चलो अब दो, आज दो बजे से रेगुलर पढ़ा रही हूँ। आगे देखो बच्चा, आगे, और आज की क्लास का लास्ट पॉइंट, ये पॉइंट कहाँ पूछा गया है? बिहार पीसीएस 2019, बिहार पीसीएस 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन क्या कहता है? If the angular speed of earth become 17 times at the present value, हमारे पृथ्वी की जितनी भी स्पीड है, जितनी भी आपकी पृथ्वी की वृत्तीय वेग है, हमारी पृथ्वी का जितना भी वृत्तीय वेग है, हमारे पृथ्वी का जितना भी वृत्तीय वेग है, अगर उस वृत्तीय वेग को आप क्या करेंगे, 17 गुना बढ़ा देंगे। अगर हमारे पृथ्वी के वृत्तीय वेग को हम क्या बढ़ाएँगे, 17 गुना बढ़ा देंगे, तो body on equator become weightless, यानी कि उस कंडीशन पे क्या होगा मैम, उस कंडीशन पे क्या होगा कि जो इंसान है जो विषुवत रेखा पे पाया जाएगा उस वो क्या हो जाएगा, भारहीन हो जाएगा। और बिहार पीसीएस के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, यदि आपने एंगुलर वेलोसिटी ऑफ अर्थ को 17 गुना कर दिया तो इंसान का वेट इक्वेटर पे क्या पाया जाएगा? तो मैम इंसान का वेट इक्वेटर पे क्या हो जाएगा, वेटलेस हो जाएगा। क्या हो जाएगा मैम, वेटलेस हो जाएगा। कैसे, यहाँ पे देख तो लो, घूर्णन मतलब क्या है मैम, रोटेशन। अगर रोटेशन इंक्रीज होएगी तो जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज। और याद रखना बेटा, जब जब जी का मान घटता है, जब जब जी का मान घटता है तो इंसान का वेट क्या हो जाता है, लो हो जाएगा, इंसान का वजन क्या हो जाएगा, कम। और अगर घूर्णन बहुत ज्यादा बढ़ गया तो जी क्या हो जाएगा, जीरो। अगर जी जीरो हो गया तो आप क्या हो जाएँगे, भारहीन हो जाएँगे। आप क्या हो जाएँगे मैम, आप भारहीन हो जाएँगे। आप क्या हो जाएँगे, भारहीन हो जाएँगे। क्या हो जाएँगे, आप भारहीन हो जाएँगे। क्या कोई डाउट यहाँ तक? आज की क्लास को मैं यहीं तक रखूँगी, कल फिर मिलूँगी प्रैक्टिस सेट के साथ, और परसों मैं एक और मजेदार थ्योरी लेके आने वाली हूँ, bulk properties, law of flotation क्या होता है, सरफेस टेंशन क्या होता है, विस्कोसिटी क्या होता है ना। जानिए कैसे आपको कोका कोला से पानी को उप-, जैसे जानिए कैसे आप क्या करते हैं, कोक से कोक ऊपर लेते हैं, यानी कि पाइप से कोका कोला पी रहे हैं। जानिए कैसे आपके पेन की जो इंक होती है वो रिवर्स आ जाती है। ये सारे क्वेश्चंस हम करेंगे परसों वाले में। परसों फिर से एक थ्योरी लाऊँगी, कल प्रैक्टिस सेट लाऊँगी। आज की क्लास मैंने यहीं पर छोड़ दी। आज मैंने gravitation को हाफ कराया है, हाफ gravitation रह गया है, वो फिर किसी दिन कराऊँगी। उम्मीद करूँ, करती हूँ कि आज की क्लास समझ में आई होगी। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, अरे आप छुट्टी नहीं लूँगी, यूट्यूब अब रेगुलर होएगा, ठीक है, यूट्यूब रेगुलर होएगा। तो मैंने क्या किया, जैन साहब माफ कर दिया, बिल्कुल ठीक है। चलिए, तो बहुत दिनों से मिस कर रहा था सुशील पाल, कोई बात नहीं, मिस कर रहे थे, आई एम सॉरी। अब से मैं रेगुलर क्लास लूँगी बेटा, 3 दिन के प्रैक्टिकल थे। तो आज की क्लास को मैं यहीं ओवर करती हूँ। मिस you ma'am, Kuntesh Yadav, miss you to बेटा, थैंक यू। शायर धर्मवीर मान, थैंक यू जी। तो आज की क्लास मैंने आपको gravitation की कराई, gravitation मैंने पार्ट 1 पूरा करा दिया, इसमें अभी बहुत कुछ बाकी है, इसमें आपका केपलर्स लॉ आना अभी बाकी है। जी हाँ, केपलर्स लॉ, केपलर्स के लॉ के ऊपर भी कई सारे क्वेश्चंस थे, एक क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस सेट में आया था और मैंने कराया था, तो याद रखना अभी GRAVITATION बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है, लेकिन कल मैं कराऊँगी एक धमाकेदार प्रैक्टिस सेट। मैंने क्या बोला, कल मैं एक धमाकेदार प्रैक्टिस सेट कराऊँगी। एक बार कल की क्लास को पिन करके जरूर देखना, कसम से कल की क्लास लेके आपका दिल गार्डन गार्डन हो जाएगा। अब मैडम ऐसा क्या लेके आई है, कल कराऊँगी तो क्वेश्चंस, लेकिन एक नए स्टाइल में, एक नए अंदाज में। कल मैं क्या कराने जा रही हूँ, फिजिक्स का प्रैक्टिस सेट नंबर 9 कराऊँगी। तो होप सो, उम्मीद करूँगी कि कल आप भेजें। मुझे अंतरिक्ष में जाना है, तो बेटा आपको पता है अंतरिक्ष में जाने के लिए 6 महीने की पानी के अंदर ट्रेनिंग दी जाती है। जी हाँ, आपको अगर एस्ट्रोनॉट बनना है तो एक बार काम करना, एस्ट्रोनॉट बनने के लिए क्या क्या कंडीशंस होती है वो पढ़ के देख लो। नासा का जो साइंटिस्ट कल्पना चावला जब स्पेस में गई थी तो 3 महीने पानी के अंदर कैसे रहते हैं, कैसे खाते पीते हैं, वो ट्रेनिंग दी जाती है, उसके बाद जाके एस्ट्रोनॉट आप बनते हैं। ठीक है, आप अपना ध्यान रखिए, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ चलिए ठीक है बेटा, ओके। तो good bye to all of you, love you to all of you. Video को लाइक एंड शेयर कर देना। कल फिर मिलेंगे एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ, जब तक के लिए शब्बा खैर। और हाँ ध्यान रखिए, मैडम आ गई है लौट के 3 दिन की छुट्टी के बाद। कितने बजे? 5 बजे मैं आप लोगों से मिलने आऊँगी। ठीक है बेटा, चलिए आप लोग भी ध्यान, हाँ बैच लेना है, जीएस स्पेशल का बैच आया हुआ है, वहां फिजिक्स मैं करा रही हूँ, वो आप बैच परचेज कर लीजिए, विशाल कुमार। ठीक है बच्चा, चलिए बेटा, तो मिलते हैं कल आपसे फिजिक्स के कुछ और धमाकेदार कॉन्सेप्ट के साथ। See you soon, miss you to all, love you to all, good bye.